नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. यूपी प्रतापगढ़ जिले के पट्टी विधानसभा से सपा के बाहुबली नेता सभापति यादव के भांजे ने मंत्री मोती सिंह को दी खुलेआम धमकी। आपको बता दें कि लोगों के बीच सभापति यादव के भांजे ने खुलकर कहा कि वह मंत्री मोती सिंह का इनकाउंटर कर देंगे। सोशल मीडिया पर बाहुबली सभापति यादव के भांजे चंदन यादव का एक वीडियो वायरल हुआ। आपको बता दें कि इस वीडियो में आपत्तिजनक बयान देते हुए बाहुबली सभापति यादव के भांजे चंदन यादव ने खुलेआम कहा कि वह मंत्री मोती सिंह का इनकाउंटर कर देंगे, जिसके बाद से अब यूपी की सियासत में खलबली मच गया है। आपको बता दें कि वीडियो में लोगों की भीड़ जुटी हुई है। इसी बीच उनके भांजे ने कहा कि वह मंत्री मोती सिंह का इनकाउंटर कर देंगे। वीडियो में चंदन यादव कह रहे हैं कि अगर मेरे मामा सभापति यादव को कुछ हुआ तो वह मंत्री मोती सिंह का इनकाउंटर कर देंगे। आपको बता दें कि इस मामले के बाद से अब यूपी की सियासत में हड़कंप मच गया है। वहीं अब पुलिस ने चंदन यादव के ऊपर एफआईआर दर्ज कर लिया है और आरोपी की गिरफ्तार के लिए पुलिस दबिश भी कर रही है। आपको बता दें कि इस मामले के बाद अब पुलिस ने आरोपी युवक चंदन यादव के खिलाफ धमकी समेत अन्य गंभीर धाराओं में आसपुर देवसरा थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया है, लेकिन गिरफ्तारी न होने से मंत्री मोती सिंह के समर्थकों में आक्रोश है। आपको बता दें कि सभापति यादव और उनके समर्थक लगातार कह रहे हैं कि मंत्री मोती सिंह द्वारा उन पर फर्जी मुकदमे हो रहे हैं, जिसके चलते यह मामला काफ़ी बढ़ गया है। अब बाहुबली सभापति यादव के भांजे ने खुलकर मंत्री मोती सिंह के इनकाउंटर की धमकी दे दी है, जिसके बाद से यूपी की सियासत में हड़कंप मचा हुआ है। आपको बता दें कि सभापति यादव प्रतापगढ़ जिले के पट्टी विधानसभा के नेता हैं। उनकी पत्नी वर्तमान में आसपुर देवसरा की ब्लॉक प्रमुख है। सभापति यादव क्षेत्र के दबंग नेता के तौर पर जाने जाते हैं। सभापति यादव के भांजे ने जब से खुलेआम धमकी दी है मंत्री मोती सिंह को, मोती सिंह के समर्थकों में काफ़ी आक्रोश है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।